दोस्तों, बहुत सारे वीडियो में मैंने आपको बताया कि अगर आप hdfc bank में अकाउंट ओपन कराते हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट वाला हो जाता है। क्यों होता है इसके बारे में डिटेल में जानकारी आपको इस वीडियो में देने जा रहा हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि ऐसे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आगे भी सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए अब बात करते हैं क्यों बेनिफिट होता है। तो दोस्तों, इसमें बेनिफिट ये होता है कि जब आप hdfc bank में अकाउंट ओपन करा लेते हो तो आपका कुछ दिनों बाद एक छोटा मोटा क्रेडिट कार्ड इशू हो जाता है और उस क्रेडिट कार्ड के बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट आपको होते हैं। वो कैसे होते हैं चलिए वो भी आपको बता देता हूँ। दोस्तों, अगर आपके घर में कोई छोटी मोटी शादी हो या कोई प्रोग्राम हो या आपको कोई छोटा मोटा बिजनेस करना हो और भगवान न करे कोई हारी बीमारी अगर आपके घर में हो जाती है तो ऐसे में आपको पैसे की ज़रूरत पड़ जाती है। तो hdfc bank का जो क्रेडिट कार्ड होता है वो बहुत ही छोटे दाम में आपको बहुत ही कम इंटरेस्ट पर लोन इशू करता है और बहुत ही सिंपल तरीके से लोन आप इसमें ले सकते हो और ये आपके अकाउंट में बहुत ही आसानी से क्रेडिट हो जाता है, कोई भी परेशानी आपको इसमें नहीं आती है। वो कैसे इशू होता है, कैसे आपको पैसा इसमें मिलता है और बहुत ही कम इंटरेस्ट पर मिलता है। ऐसे में क्या होता है कि अगर आप कहीं से वैसे पैसे लेते हो उधार तो उसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ता है। अगर आप hdfc bank से जुड़े हुए हैं, आपका क्रेडिट कार्ड बना हुआ है, तो यहाँ पे आपको बहुत ही आसानी से लोन मिल जाता है। कुछ ही मिनटों के अंदर, ना आपको कहीं बैंक जाने की ज़रूरत, ना किसी से मिलने की ज़रूरत। ये आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने अपनी प्रोफाइल लॉगिन करी हुई है और आप यहाँ पे लिमिट देख सकते हो, एक लाख चवालीस हज़ार अमाउंट के लिए हम यहाँ पे एलिजिबल हैं। तो इस तरीके से हमारा भी एक क्रेडिट कार्ड बना हुआ है और मुझे जब भी ज़रूरत होती है मैं यहीं से ये पैसे विड्रॉल कर लेता हूँ और उसके बाद में छोटी-छोटी ईएमआई में इसको पे कर देता हूँ। बहुत ही सिंपल तरीके से ये पेमेंट हमारे अकाउंट में आ जाती है, कोई भी परेशानी हमें यहाँ पे नहीं होती है। इंटरेस्ट का कैलकुलेशन भी है, चलिए मैं आपको आज यहाँ पे दिखा देता हूँ। आपको जैसे टेन थाउजेंड का छोटा सा अमाउंट हमने सेलेक्ट किया है, इस पे आपको बारह महीने का ईएमआई आपका नौ सौ इक्कीस रुपये का पे करना होगा। एक ईएमआई नौ सौ इक्कीस रुपये का बनता है, बहुत ज़्यादा नहीं है। नौ सौ इक्कीस रुपये आपको सिर्फ यहाँ पे पे करना होगा। साइड में मैं आपको कैलकुलेटर पे चलिए यहाँ पे दिखा देता हूँ। एक हज़ार बावन रुपये का टोटल ईएमआई यानी कि टोटल इंटरेस्ट आपको सिर्फ एक हज़ार रुपये का लगेगा एक साल में दस हज़ार के अमाउंट पे। तो ये कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर आप नॉर्मली किसी से पाँच परसेंट या तीन परसेंट के इंटरेस्ट पे पैसे ले लेते हो तो आपको दो से तीन महीने के अंदर ही एक हज़ार रुपये देने पड़ जाते हैं। ये आप अच्छी तरह से जानते हो। अगर आप hdfc से जुड़े हुए हैं तो आप यहाँ पे ले सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो दस हज़ार रुपये भी ले सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर आपको लेने हैं तो वो भी आप यहाँ पे ले सकते हैं। चलिए मैं बीस हज़ार यहाँ पे अमाउंट कर देता हूँ और फिर आपको ईएमआई की एक छोटी सी कैलकुलेशन और करके दिखा देता हूँ। अठारह सौ तैंतालीस रुपये का आपका ईएमआई हो जाता है जब अगर आप बीस हज़ार रुपये hdfc bank से ले लेते हो। तो चलिए मैं आपको कैलकुलेटर में इसकी भी कैलकुलेशन करके दिखा देता हूँ कि कितना इंटरेस्ट आपको भरना पड़ेगा। तो चलिए बीस हज़ार रुपये जैसे अगर आप लेते हो तो आपको यहाँ पे अठारह सौ तैंतालीस इंटू आप यहाँ पे बारह करिए और उसके बाद में यहाँ से, और ये बराबर ये बाईस हज़ार एक सौ सोलह यानी कि दो हज़ार एक सौ सोलह रुपये आपको इसमें एक्स्ट्रा पे करना होगा। तो ये बहुत ज़्यादा आपका इंटरेस्ट नहीं है। अगर आपको दो हज़ार रुपये भरना है एक साल के अंदर बीस हज़ार रुपये का, तो ये कोई बहुत ज़्यादा बड़ी रकम नहीं है। अगर आप वैसे इंटरेस्ट पर किसी से लेते हो तो ये बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि ऐसी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आगे भी सबसे पहले मिलती रहे। वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आपके मन में रह गया है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपकी हेल्प यहाँ पे ज़रूर करूँगा। So guys, thank you for watching this video.